तेल कंपनियों की तरफ से लगातार पेट्रोल और डीजल के दामों में वृद्धि हो रही है। यह सारी तेल कंपनियां केंद्र सरकार के अंतर्गत आती है। केंद्र में भाजपा की चुनी हुई सरकार है। पेट्रोल और डीजल के दामों में 50 पैसे से लेकर 90 पैसे तक रोज वृद्धि हो रही है। देश की जनता को धीरे धीरे रोज लूटा जा रहा है। जहां रूस यूक्रेन युद्ध से कच्चे तेल के दामों में 26% तक भारी गिरावट आई है, वहीं देश की चुनी हुई सरकार गरीब जनता को रोज लूट रही है। राष्ट्रवादी कांग्रेस पार्टी के शहर अध्यक्ष दुनेश्वर पेठे की प्रमुख उपस्थिति एवं मार्गदर्शन में राष्ट्रवादी कांग्रेस पार्टी मध्य nagpur अध्यक्ष रिजवान अंसारी के नेतृत्व में सेंट्रल एवेन्यू दोसर भवन चौराहे पर राष्ट्रवादी कांग्रेस पार्टी के पदाधिकारी एवं कार्यकर्ताओं ने विरोध प्रदर्शन किया और निषेध जाहिर किया। शहर अध्यक्ष दुनेश्वर पेठे ने बताया कि पिछले वर्ष 4 नवंबर के बाद से 21 मार्च तक पेट्रोल डीजल में कोई भी दर वृद्धि नहीं हुई। 5 राज्यों में चुनाव के कारण केंद्र की चुनी भाजपा सरकार ने दर वृद्धि नहीं होने दी। 10 मार्च को राज्यों के परिणाम आने के बाद केंद्र सरकार ने अपना रंग दिखाना शुरू कर दिया है। गृहिणियों को भी लूटा जा रहा है। रसोई गैस के दाम 2014 में 350 हुआ करता था, वह दाम आज बढ़कर 1050 हो गए हैं। ऐसी चुनी हुई सरकार के बुरे दिन सिर्फ जनता ही ला सकती है। राष्ट्रवादी कांग्रेस पार्टी मध्य nagpur अध्यक्ष रिजवान अंसारी ने भी आक्रोश जताते हुए कहा कि जनता ने जिस सरकार को चुन कर दिया है, अब उसका भुगतान जनता भुगत रही है। महंगाई का बैरोमीटर घूमना चालू हो गया है। पेट्रोल, डीजल व गैस के दामों से जनता को तो लूट ही रहे थे, अब साथ ही साथ दवाइयों के दामों को बढ़ाकर बीमार जनता को भी लूटा जा रहा है। मोदी सरकार जनता को कहीं का भी नहीं छोड़ना चाहती है। चलने फिरने के लिए ईंधन महंगा कर दिया है। बीमार जनता को स्वस्थ रहने के लिए महंगी दवाइयाँ खरीदना पड़ रहा है। गरीब जनता जो रोज कमाती है और रोज खाती है, उन्हें अनाज खरीदना तक मुश्किल कर दिया है। ऐसे सरकार को 2024 में लोकसभा चुनाव में जनता ने उखाड़ फेंकना चाहिए। राष्ट्रवादी कांग्रेस पार्टी ने आह्वान करते हुए कहा कि अगर महंगाई पर रोक नहीं लगाई गई तो हम रास्ते पर आकर चक्का जाम करेंगे। इसके लिए अगर पुलिस के डंडे खाना पड़े या फिर गांधी, नेहरू, पटेल, आजाद की तरह जेल भी जाना पड़े तो हम जेल भी जाएंगे। राष्ट्रवादी कांग्रेस पार्टी का एक एक कार्यकर्ता जनता की लड़ाई लड़ने के लिए तैयार है, लेकिन जनता पर महंगाई की मार नहीं पड़ने देंगे। nagpur शहर राष्ट्रवादी कांग्रेस पार्टी की प्रवक्ता नूतन रेवतकर ने भी महिलाओं का नेतृत्व करते हुए अपनी बात रखी। साथ ही साथ nagpur शहर युवक अध्यक्ष अपनी पूरी युवक की टीम के साथ इस निषेध प्रदर्शन में उपस्थिति जाहिर की और युवकों की बेरोजगारी पर अपने वक्तव्य दिए। निषेध प्रदर्शन में अशरफ सिद्दीकी, राजा बेग, संदीप मेंढे, अजहर पटेल, प्यारुद्दीन काजी, मोहसिन शाही, रियाज खान, आसिम अंसारी, इजराइल अंसारी, राजा खान, हिजर अंसारी, पीरू शेख लाला, रऊफ शेख, धनराज सदावर्ती, सादिक अंसारी, भारतीय गायधने, इसी के साथ कई कार्यकर्ता, पदाधिकारी इस आंदोलन में शामिल थे।
कैमरा पर्सन राजकुमार मोड़ के साथ अभिषेक पानसी, BCN news nagpur.
Studio.